इस्टिए नुम्मबर बन है। अफ्रीका के काला हरी मरुस्तल का विस्तार नमले के तो में थो भश्य हैं बताएं काला हरी डेजर्ट जेसर जो है यह उपर इंपोटेंट है और शाइद बहुत बार पूछा होगा एकसाम में तो जो काला हरी जो डिजर्ट है उसका विस्तार दक्षण अफ्रीका तथा बोथ स्वाना में अफ्रीका के कोश्चन नमबर टू है अफ्रीका के सबसे बड़े मरुस्तल सहारा का विस्तार निम्लिकत में से किन देसों में आप बताईए सहारा डेजर्ट के बारे में सभी ने सुना होगा लेकिन प्रश्ण यदि इस तरह से पूछ ले जाता है कि यह जो विस्तार है सहारा मरुस्तल का कि ठीजिय इसमें वीए टूनीशिया में है क्या सभी में है तो इसका अंसर हो जाए को सनमबर डी woun two three for five के हैं तो अफ्रीका के सबसे बड़ा मरुस्तल ay सहारा मरुस्तल जिसका विस्तार है उत्तरी अके माली में मौरकों में अलजीरिया टुनीशिया पहले दो बार मतलब प्रिवेस सेर के पेपरों में, तो देखे ये है अपनी प्रत्वी, बीच से एक रेखा खीच दी जाती है, जीरो डिग्री इसको बोलते है, इक्वेटर या भूमत रेखा, उपर का हो गया, उत्री गोलार, नीचे का हो गया, दक्शनी गोलार, दिये हो गया, उत्री दृप, यह हो गया दक्षनी दुरुप तो इसकी बात करा है हां से नदी इसको जाइरे जाइरे जो है वो विश्वत रेखा को दो बार काटती है तो देखिए अफरीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है जाइरे जिसको कांगो भी बोला जाता प्रेस्ट में कांगो भी आ सकता तो इ किसी पर इस्तित हैं कि कोश्चन नुम्बर फोर है अफरीका की बहुत देशी परियोजनाओं के संदर में एक तरफ है नदी उस दूसी तरफ है परियोजना जाइरे के सामने ओवन परियोजना लिखा है नाइजर के सामने से नार परियोजना स्वेत नील देखे नील दो प तो देखिए जो जाइरे नदी पर परियोजना है वो बनी है इनंगा और जो स्वेत मतला वाइट नील पर परियोजना है वो बनी है ओबन तो एक और तीन तो गलत हो गया जहाँ जहाँ एक और तीन हो नहीं सकता तो देखा जाए तो सारे के सारे गलत हो गए यह तो फिर और नाईजर जो है उस पर सेननार परियोजन नहीं बनी है केंजी परियोजना बनी है तो कोई भी इन मेंसे सुमेलित नहीं है सारे के सारे गलत सुमेलित है तो इसका अंसर जागा D तो देखें, जाइरे पर इनंगा परियोजना है क्यों प्रोक्त मैं से कोई भी सुमेल नहीं है और सुट नील पर ओबन परियोजना है नाइजर पर केंजी परियोजना है और लेखनी है कि अकोसोमबो बांध बोल्टा नदी मतलब घाना पर है और बोल्टा नीदी का है घाना में और बांध के निर्माण से बोल्टा नामा करतिम जील का निर्माण हुआ है जो अफरीका की सबसे बड़ी करतिम जील है नील नदी के संदर में नम्रिकित कत्नों पर विचार कीजिए यह विक्टोरिया जील से निकरकर अट्लांटिक महासागर में घर जाती है इससे होकर भूमत रेखा गुजरती है स्वेत नील तथा नीली नील इसकी सहायक नदियां है प्रमुक सहायक नदियां है देखे दो परकार की नील है एक ब्लू नील और वाइट नील आगे जाके मिल जाती है तो करेक्ट है यहाँ पर और इससे होकर विश्वत रेखा गुजरती है ये भी करेक्ट है विश्वत रेखा भी धर सी तो जारी है तो यहाँ तो है यह अब आकि देखे विक्टोरिया जील जो है नील नदी जो है वो विक्टोरिया जील से निकल कर अटलांटिक महासागर में थोड़ी गिरती है यह और अफरीगा के बहुत है इस साइड में यह तो इधर ही गिर जाती है अब तो मेडिटेरियन में गिरेगी भूमत इसागर में तो पहला गलत है क्या एक से इसका आंसर निकल सकता था बेलकुल इसका आंसर हो जागा अप्सन नमबर वी तो एलिमिनेशन का बहुत बड़ा योगदान होता है PCS की परिक्षाओं में PCS इस्तर की परिक्षाओं में और UPSC की परिक्षाओं में तो देखे विक्टोरिया जील से निकल कर भूमत सागर में गिरती है यह इसने गलत हो गया पहला विक्टोरिया जील अफरिका की सबसे वड़ी जील है और इससे होकर भूमत विश्वत रेखा जो है गुजरती इसने दूसरा भी सही ए और यूगंडा युथोपिया इसन सुडान से होकर बहती है और देखिये स्वेह्ट नील तथा डीली नील इसके प्रुमुक्श हाय के नदियां इसने दीसरा भी सही है और मिस्र का जो अस्वान टविवानबांध है वह इसी नदी पर बनाया गया है याद रखी का अफ्रीका के निमनिकें से कौन्सी जील सबसे दक्षण मैं है अफ्रीका की इन जीलों में कौन्सी सक्षण्ड कोसिजना क्र는지 सबसे दक्षण्ड होगी नसीर, ताना, विक्टोरिया या फिर अबाया बताईए देखे इन में सबसे दक्षिन तम होगी विक्टोरिया जील तो अफरीका में इस्तेत जीलों का उत्तर से दक्षिन की और यदि करम देखा जाए तो नसीर जील सबसे उत्तर में, उसके नीचे आओगे तो ताना जील, उसके नीचे अवाया जील, अवाया जील के नीचे विक्टोरिया जील, और विक्टोरिया जील के नीचे है नासा जील यदि भुगोल के प्रश्ण आप बना रहे हो तो मैप आपके दिवार पर होना चाहिए सामने या फिर एटलस खरीद लीजे जिनके पास नहीं है यहां पर अप्रिका का ऐटलस परवद मोड़दार परवद है और क्लीवन जारो तथा केन्या जौला मकी परवद है यह भी करक्ट है तो देखें आटलस परवद अफिरिका का एक मोड़दार परवद है यह मान नहीं है एक मात्र होना चाहिए एक मात्र मुड़दार परवत है और इसका विस्तार योरप तक है अफरीका इस्थित क्लिवन जारो तथा केनिया परवत जो है वो जो आलम की परवत के दोरुन है दो बार हो गया क्या चलिए योरप के संदर में नमलेखित कत्मों पर विशार कीजिए योरप का पैरेज सीन नदी के किनारे अवस्थित है पैरेज क्या है फ्रांस की केपिटल है और सीन नदी जो है वो उत्री सागर में गिरती है देखिए पहला correct है दूसरा है incorrect क्योंकि सीन नदी जो है वो उत्री सागर में नहीं गिरती वो तो इंग्लिस चैनल में गिरती है ना तो इसका अंसर हो जागा one only तो योरप का पैरिज जो है वो सीन नदी के किनारे स्थित है उत्तर प्रदेश प्यूसियेज का फेवरेट प्रश्चन बहुत पार पूछा सीन नदी जो है वो इंग्लिस चैनल में गिरती है ना कि उत्तरी सागर में इसलिए एक सहीय दो कलत है नमलिकित कत्नों पर विचार क निकल कर भूमद सागर में गिरती है मतलब मेडिटेरियन में गिरती है और यूराल नदी जो है वो कैस्पियन सागर में गिरती है करेक्ट है इंटरचेंज कर दूँ देखिए करेक्ट है बिलकुल रोन नदी जो है वो आलस माउंटेन से निकल कर भूमद सागर में गिरती ह और यूराल नदी जो है वो कैस्पेंट सागर में गिरती है तो दोनों के दोनों सही है तो C हो जागा इसका उत्तर है तो इसका अंसर हो जाएगा एक और दो दोनों यहां पर सही है नमलिकित में से कौन सही सुमेलित नहीं है कोई एक जो है सही सुमेलित है चार चार है तो तीन यहां सही सुमेलित होंगे और एक जो है सही सुमेलित नहीं होगा अपने को इसी को खोजना है तो गैरान नदी फ्र तो देखिए गेरान जो है यह सेंट्रल मैसे फ्रांस से निकल कर बिसके की खाड़ी अट्लांटिक महासागर में गिरती है जो एल्ब नदिया वो हैंबर्ग से जर्मनी इसी नदी के महाने पर रस्तेता है जो नदिया वो युक्रेन तथा मालडोबा के मदिसीमा बनाती है और रूस के टूला से निकल कर एजोप सागर में गिरती है तो फ्रांस से संबन्द नहीं है डॉन का डॉन का संबन्द है रूस से रूस Question number 11 है कोई बंदरगा है ये पताईए कहां परिस्थ है बंदरगा का नाम क्या है मुमुर्सक मुमुर्सक बंदरगा जो है वो कहां परिस्थ है Germany, रूस, इटलिया फ्रांस, मुमुर्सक बंदरगा, देखे इटली में तो है नहीं है अब बताईए कहा पर रहा है चलिए एक और Elimination करते हैं फ्रांस में भी नहीं अब बताईए काम असान होगे थोड़ा शर्मनी में भी नहीं है अब तो बढ़ा सकते हो ना रूस में इस तो देखिए रूस में प्राकर्तिक बंदरगा कम है मुमर्शक बंदरगा उत्री धुरुब सागर का एक मातर पत्तन है यह उत्री अट्लांटिक प्रवा के कारण वरस भर हेमयुक्त रहता है रूस के किस सहर को पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है किस सहर को कहा जाता है most important प्रश्णा है मासको को कहा जाता है इस तरह के प्रश्णा आपको लुसेंट में भी सीदे सीदे मिलेंगे तो रूस का मास्को सहर कैस्पियन सागर, कुमा काला सागर, कुमा वाल्टिक सागर, कुमा स्वेत सागर तथा लाडों का जील से जुड़ा हुआ है इसलिए इसे पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है किनहें इसकेडी ने वियाई देशों के रूप में जाना जाता है यह प्रशन important है ऐसे प्रशनों को तो एंट्रिवू तक मैं पूछ रहते हैं किनहें इसके डिने वियाई देशों के नाम से जाना जाता है साथ पहले भी बता चुका हूँ मैं इसको देखें नार्वे को जाना जाता है स्वीडन को जाना जाता है और डेनमार्क को जाना जाता है इसका अंसर हो जाएगा अप्शन नंबर C तो नौर्वे, स्वीडन, डेनमार्क को समलित रूप से स्केडिनेवियाई देशों के नाम से जाना जाता है इसके अलावा फिन्लेंड हो गया, आइसलेंड हो गया, फेरो द्वीब, यदि इसमें मिल जाएं, तो इनको नार्डिक देश के रूप में जाना जाता है Question number 14 है, योरप की सबसे लंबी नदी कौन सी है, आसान सा प्रश्ण और most important कौन सी है, बोलगा नदी योरप की सबसे लंबी नदी कौन सी, बोलगा नदी, तो बोलगा योरप की सबसे लंबी नदी है, ये कैस्पियन सागर में गिरती है, most important है याद रखना, कैस्पियन सागर में गिरती है, यह नदी बलदाई पहाड़ी से निकलती है, अका, कामा, उज़ा, इसकी प्रमुक सहा अगाइगा एक्जामनर सबसे यह ढिदेता वह क्या भूमत इसागँ डिती है कैस्पिन सगर में पर नंबर 15 जो कर राजधानियों undo नदी गुजरती है किन राजधानियों से होकर गुजरती है डेन्यूब नदी पैरिस फ्रांस से होकर गुजरती है वियना ऑस्ट्रिया से होकर गुजरती है वेल्ग्रेड से होकर भी गुजरती है तो सभी के सभी सत्यां डी हो जाएगा तो देखिए डेन्यूब ने दि यूरप की पांच राजधानियों से होकर गुजरती है ये पांच देश तथा उनकी राजधानिया इस प्रकार है एक तो वियना ओस्ट्रिया अपने प्रश्म में पूछा था तो ये है और एक बेल ग्रेड यूगोसलाविया से होकर गुजरती है बुखारेश्ट रोमानिया से होकर गुजरती है बुड़ापेश्ट हंग्री से होकर गुजरती है और ब्राटिसलावा स्लो वाक्या से होकर गुजरती है चलिए questions number 16 नेमलिखित कतनों पर विचार करना है Elbrus जो है, वो रूस का सबसे होंचा परवत सिखा रहा है और इसे वकसान, कुवान तथा मलका नदिया निकलती है बताइए, इस से वकसान, कुवान तथा मलका नदिया निकलती है किन राजधानियों से होकर डेन्यूब नदी गुजटती है जो पैरेस है वो तो सीन नदी के किनारे है तो ये तो हो नी सकता भई एक हमको एलिमिनेट करना पड़ेगा इसका उत्तर हमको दो और तीन मारना पड़ेगा वियाना और वेल ग्रेड तो इसका अंसर हो जागा क्योंकि बुखारेष्ट रोमानिया बेल ग्रेड यूगोसलाविया बुड़ापेश्ट हंगरी ब्राटिसलावा स्लोवाकिया और वियना ऑस्ट्रिया डेन्यूम नदी जो है वो योरोप की पांच राजधानियों से गुजग गुजडती है और ये पांच देश और उनकी राजधानिया ये हैं बुखारेष्ट, बेलग्रेड, बुड़ापेश्ट, प्राटिसलावा और वियना क्योंकि पैरिस्ट तो सीन नदी के किनार है ना ये तो सभी को पता है तो सी है इसका अंसर दो और तीन के बल चलिए आईए सिक्स्टी निमबर पर आते हैं निमर्कि सही है या सही नहीं है तो देखिए काकेकस परपतमाला पर इस्थित एलब्रुस जो है वो रूस का सबसे हुचा परवत सिकर है इससे वकसान, कुबान तथा मलका नदिया निकलती है और हाला कि यह है एक मरत जोरा मुखी है फिर भी बैग्यानिकों का मानना है कि इसके निमलखित कतनों पर विचार कीजिए दो स्टेटमेंट है यहां पर बताना है कि कौन सा सही होगन में इटली की राजधानी रोम इल्व नदी के किनारे इस्तित है और पो नदी को इटली की गंगा कहा जाता है अगर लिशेंट पड़ी होगी तो कुश्चन नमबर 17 को करेक निमलखित कतनों पर विचार कीजिए तूरिन को इटली का डेट्रोइट कहा जाता है और मैंचेस्टर युनाइटिट किंग्डम का प्रिसिद कपड़ा उत्पादक राज है कपड़ा उत्पादक है या फिर ऑटो मोबाईल है देखें फिलिप कआर्ट से भी देखा होगा अपने मैंचेस्टर युनाइटिट क्लोथिंग लिए है दोनों के दोनों सही है कोशन नमबर 19 है अमूर नदी किंदो देसों के बीच सीमा बनाती है उत्री कोरिया और दक्षण कोरिया के मद्ध बनाती है क्या नहीं बनाती पाकिस्तान अफगानिस्तान के मद्ध बनाती है क्या नहीं बनाती भारत और रूस के मद्ध तो कैसे बन वेसे कौन सा जो है वो सही नहीं है राइन तथा रूर नदी के बीच का छेत्र कोईला उत्पादन के लिए परसिद्ध है म्यूनिक कला तथा संस्कृति का केंद्र है सैक्सोनी प्रदेश में लिगनाइट कोईले के भंडार पाए जाते हैं और ब्लैक फोरेस्ट तथा परवत जो अलमुखी परवत हैं देखिए बहुत बार बताया होगा ब्लैक फोरेस्ट तो ब्लॉक माउंटेन का उधारण है ना जो अलमुखी परवत का थोड़ी है तो दूसरे को अलिमिनेट कर दीजे तो एक अपना अंसर आराम से मिल गया है तो देखिए ब्लैक फोरेस की विल्कुल उत्तरब्रदेश PCS की परिक्षाओं को मेल खाती है